अभी हम सिखेंगे डिविजन तो हम सिखेंगे दो डिजिट का सिखते हैं जैसे हुआ पहले वन डिजिट का सिखते हैं जैसे कि 2 से 6 को डिवाइड करेंगे तो क्या होगा 2 के टेबल में कितने बार में 6 आता है तो 2 3 जा जैसे होता है 2 इंटो 3 is 6 तो यह जो वैल्यू होता है इसको हमेशा डिविजन में यहां पे लिखते हैं तो 2 3 जा 6 और यह कट गया तो यह हुआ डिविजन का वैल्यू यह होता है और यहां पे जो बचता है इसक तो इसका तो 3 हो गया अब हम देखेंगे टू डिजिट नंबर और यहां पर कभी कभी क्या होता ना इसे माल लो रहता है अब होता है टू को करेंगे 7 डिवाइड तो अब 7 तो 2 के टेबल में आता नहीं है तो इससे छोटा क्या आता है तो 6 आता है तो 2 3 जा 6 लिखते हैं तो एक बच जाता है तो यह डिमेंडर हुआ तो किसी किसी में बच जाता है किसी किसी में नहीं बचता है इसको ऐसे लिखते हैं 3 पहले लिखेंगे उसके बाद 1 यह डिमेंडर उपर चला जाएगा और यह जो है यह नीची आ जाएगा इन दोनों को कैसे करते हैं 3 2 जा मतलब अगर हमको यह value लाना है तो कैसे करेंगे इसको इसको multiply करते हैं और इसको add करते हैं तो 3 2 जा 6 और प्लस 1 7 by 2 और division ऐसे ही तो होता है कि 2 को 7 से divide करो अब देते हैं 3 डिजिट का जैसे हुआ 2 का टेबल है और हम करेंगे 3 6 5 को हां तो इसमें क्या होगा न कि पहला जो है अच्छा पहला हम लेते हैं 1 1 लेते हैं तो अब क्या है कि 2 को 1 से divide करना है अब क्या है वन जो है वो तो 2 से छोटा है तो हम लोग उसको यूज नहीं कर सकते हैं तो हम लोग 6 को भी संग में ले लेते हैं तो अब देखते हैं 2 के टेबल में 16 आता है या नहीं और अगर नहीं आता तो उससे छोटा वैल्यू लेना है तो आज आता है 2 के टेबल में 8 बार में तो 8 लिखते हैं यहां 16 यह कट गया माइनस होता है न यहां पर तो 6 कट गया अब यह 5 ऐसी उतर जाता है अब क्या है कि अब यह 5 उतर गया अब इससे छोटा टू के टेबल में कितना बार में आएगा तो टू जब 4 होता है तो यह माइनस हो जाएगा तो यह 1 बच जाएगा और यह रिमेंडर बच गया और यह 82 से अगर हम 2 को मल्टिप्लाइ करते हैं तो इतना वैल्यू आ जाएगा और इतना नहीं आएगा यह कितना आएगा 164 आएगा यह जो 4 है ना 164 आएगा और एक बच जाएगा तो यह होता है डिविजर यह एक गेम की तरह ही समझो जो चीज बता दिया गया अब बस उसी को फालो करना है